नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, श्रीलंका में एक कच्चातीवु नाम का द्वीप है जो पहले भारत का हुआ करता था, लेकिन उन्नीस सौ चौहत्तर में भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने इसे श्रीलंका को दे दिया था, जिसे लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कांग्रेस पार्टी पर जमकर निशाना साधा है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा है कि कैसे कांग्रेस पार्टी ने देश की अखंडता और हितों को कमजोर किया है, कांग्रेस पर कभी भरोसा नहीं किया जा सकता है। दोस्तों, जाहिर सी बात है, देश में इस समय चुनाव का माहौल है और इस समय हर एक पार्टी दूसरे पार्टी पर आरोप प्रत्यारोप लगाती रहेगी। ये सब चुनाव तक चलता रहेगा। दोस्तों, इंदिरा गांधी जी ने क्यों दिया था श्रीलंका को कच्चातीवु द्वीप और इस इलाके का क्या महत्व है, जिसको लेकर इस समय देश में राजनीति गरमाई हुई है। और प्रधानमंत्री मोदी जी और अमित शाह जी ने इतने समय बाद इस टाइम इस द्वीप को लेकर कांग्रेस के ऊपर क्या आरोप लगाया है, सब कुछ विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। दोस्तों, कच्चातीवु द्वीप को लेकर साल उन्नीस सौ चौहत्तर में कई समझौते हुए थे, जिसके बाद तत्कालीन इंदिरा गांधी सरकार ने कई शर्तों के साथ इसे श्रीलंका को दे दिया था। लेकिन इनके इस फैसले का कई बार विरोध भी हो चुका है, पहले भी कई बार इसका विरोध हुआ है। दोस्तों, कच्चातीवु द्वीप हिंद महासागर के दक्षिणी छोर पर स्थित है। भारत के दृष्टिकोण से देखें तो ये रामेश्वरम और श्रीलंका के बीच स्थित है। दो सौ पचासी एकड़ में फैला ये द्वीप सत्रहवीं सदी में मदुरई के राजा रामानंद के राज्य का हिस्सा हुआ करता था। अंग्रेजों के शासन में ये मद्रास प्रेसिडेंसी के पास आ गया था। फिर साल उन्नीस सौ इक्कीस में भारत और श्रीलंका दोनों देशों ने मछली पकड़ने के लिए इस द्वीप पर दावा ठोका, लेकिन उस वक्त इसे लेकर कुछ खास नहीं हो सका। भारत की आज़ादी के बाद समुद्र की सीमाओं को लेकर चार समझौते हुए। ये समझौते उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ छिहत्तर के बीच हुए थे। और साल उन्नीस सौ चौहत्तर में भारत की तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और श्रीलंका के राष्ट्रपति श्रीमाओ भंडारनायके के बीच इस द्वीप पर समझौता हुआ। छब्बीस जून उन्नीस सौ चौहत्तर और अट्ठाईस जून उन्नीस सौ चौहत्तर में दोनों देशों के बीच दो दौर की बातचीत हुई थी। ये बातचीत कोलंबो और दिल्ली दोनों जगह पर हुई थी। बातचीत के बाद कुछ शर्तों पर सहमति बनी और द्वीप श्रीलंका को सौंप दिया गया था। इसमें एक शर्त यह भी थी कि भारतीय मछुआरे जाल सुखाने के लिए इस द्वीप का इस्तेमाल करते रहेंगे। साथ ही द्वीप पर बने चर्च पर जाने के लिए भारतीयों को बिना वीजा जाने की इजाजत होगी। लेकिन एक शर्त यह भी थी कि भारतीय मछुआरों को इस द्वीप पर मछली पकड़ने की इजाजत नहीं दी गई थी।
उस समय इस फैसले का लेकर काफी विरोध भी हुआ था। तमिलनाडु के तत्कालीन मुख्यमंत्री करुणानिधि ने इंदिरा गांधी सरकार के इस फैसले का काफी विरोध किया था। इसके खिलाफ उन्नीस सौ इक्यानवे में तमिलनाडु विधानसभा में प्रस्ताव भी पास किया था। द्वीप को वापस लाने की मांग की गई थी, जिसके बाद मामला सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचा था। साल दो हज़ार आठ में तत्कालीन सी एम जयललिता ने सुप्रीम कोर्ट में इसे लेकर याचिका दायर की थी और कच्चातीवु द्वीप को लेकर हुए समझौते को अमान्य करार देने की मांग की थी। उनका कहना था कि गिफ्ट में इस द्वीप को श्रीलंका को देना असंवैधानिक है। दोस्तों, कहानी यहीं अभी खत्म नहीं हुई। साल उन्नीस सौ चौहत्तर में भारत और श्रीलंका के बीच समुद्री सीमा को लेकर एक और समझौता हुआ। इस समझौते में कहा गया कि भारतीय मछुआरे और मछली पकड़ने वाले जहाज श्रीलंका के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में नहीं जा सकते। इस समझौते ने कच्चातीवु द्वीप विवाद को और भड़का दिया। तमिलनाडु का मछुआरा समुदाय इससे काफी ज्यादा नाराज था। यही वजह थी कि आपातकाल के बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में तमिलनाडु की विधानसभा में एक प्रस्ताव पारित किया गया, जिसमें कच्चातीवु द्वीप को भारत में वापस मिलाने की बात कही गई। इसके काफी समय बाद साल दो हज़ार आठ में ए आई ए डी एम के के नेता जयललिता ने इस मामले को सुप्रीम कोर्ट के सामने उठाया और तर्क दिया कि भारत सरकार बिना संविधान संशोधन के देश की जमीन किसी दूसरे देश को नहीं दे सकती है। साल दो हज़ार ग्यारह में जब वो सी एम बनी तो विधानसभा में इसे लेकर एक प्रस्ताव भी पारित करवाया। वहीं साल दो हज़ार चौदह में अटार्नी जनरल मुकुल रोहतगी ने इस मामले पर दलील देते हुए सरकार की ओर से कहा था कि कच्चातीवु द्वीप एक समझौते के तहत श्रीलंका को दिया गया है और अब वो इंटरनेशनल बाउंड्री का हिस्सा है, उसे वापस कैसे ले सकते हैं। अगर आप कच्चातीवु द्वीप को वापस लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको युद्ध लड़ना होगा। दोस्तों, मछली पकड़ने के लिए तमिलनाडु के रामेश्वरम जैसे जिलों के मछुआरे कच्चातीवु द्वीप की तरफ जाते हैं। बताया जाता है कि भारतीय जल हिस्सों में मछलियां खत्म हो गई हैं, लेकिन द्वीप तक पहुंचने के लिए मछुआरों को अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सीमा रेखा पार करनी पड़ती है, जिसे पार करने पर श्रीलंका की नौसेना उन्हें हिरासत में ले लेती है। इन्हीं सबको देखते हुए बहुत से मछुआरों ने इसका बहुत ज्यादा विरोध किया था। अब कच्चातीवु द्वीप को लेकर प्रधानमंत्री मोदी जी ने अपने ट्विटर पर एक पोस्ट करके लिखा है कि ये चौंकाने वाला है, नए तथ्यों से पता चला है कि कांग्रेस ने जानबूझकर कच्चातीवु द्वीप श्रीलंका को दिया था। इसे लेकर हर भारतीय गुस्सा है और एक बार फिर से मानने पर मजबूर कर दिया है कि हम कांग्रेस पर भरोसा नहीं कर सकते हैं। भारत की अखंडता, एकता कम कर और हितों को कमजोर करना ही कांग्रेस का काम करने का तरीका है, जो पचहत्तर सालों से जारी है।
इसके साथ ही इसे लेकर अमित शाह जी ने भी जी ने भी अपने ट्विटर अकाउंट पर एक पोस्ट किया। उन्होंने लिखा कि कांग्रेस के लिए तालियां, कांग्रेस ने जानबूझकर कच्चातीवु द्वीप दे दिया और उसका कोई पछतावा भी नहीं किया। कई बार कांग्रेस सांसद देश को विभाजित करने की बात करते हैं तो कई बार भारत की सभ्यता और संस्कृति की भी आलोचना करते हैं। ये दिखाता है कि वो भारत की अखंडता और एकता के खिलाफ हैं। वो सिर्फ देश के तोड़ना और बांटना चाहते हैं। दोस्तों, इस द्वीप को लेकर इस समय जो राजनीति गरमाई हुई है, इसमें आपका क्या मानना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।